एजुनियर चलो उठी ये चैर मेरी है पर ये तो लकडी की है अबे लकडी की है पर सारा कॉलेज जानता है कि कüz कैंटीन में सिर्फ मैं इस चैर पे बैठ सकता हूँ क्यों बाकी सब में कील निकली हुई है अबे कील के वकील मैं इस कॉलेज का हीरो हूँ और इस चैर पे सिर्फ मेरा राइट है पर चैर तो लेफ्ट में है अबे परेड की लेफ्ट राइट बंद कर और दूसरी चैर देख चाल प्लास्टिक वाली देखूँ किलो है वाली अबे मेटलर जी छोड़ फटा फट खड़ा हो जा कुरसी पे खड़ा होंगा तो सबको लगेगा मुझे पणिश्मेंट मिली है अबे ज्यादा बगबग मत कर तू जानता है मेरा बाप कौन है क्यों तू नहीं जानता मेरे बाप पे मत जाना वरना बाप तेरा है तुझे उस पे जाना चाहिए अबे तुझे मैं सिर्फ इस कुरसी से उठने के लिए बोला है समझाना अगर तू दो मिनिट में नहीं उठाना तो दुनिया से उठ जाएगा पर मैं तो दुनिया पर बैठा ही नहीं हूँ अबे दुनिया से उटने का मतलब तो भगवान को प्यारा हो जाएगा भगवान को तो सब प्यारे हैं क्योंकि वो सब से प्यार करता है अबे सचसंग बन कर जल्दी ओट वरना तुझे कोई नहीं बचा पाएगा कोई बात नहीं मैं खुद बचत कर लूँगा अबे सेविंग अकाउंट जल्दी उटा औरना जब घी सीरी उंगली से नहीं निकलता है तो उंगली टेडी करनी भी जानता हूँ मैं उंगली की जगा चमच क्यों नहीं यूज करता तू अबे ये किस से पाला पड़ गया तो एक काम कर आज से एक कुरसी तेरी बिना टेबल के कुरसी किस काम की लिए अबे टेबल भी ले मेरे बाप ठीक से बोल टेबल लू की बाप तेरे को जो मन में है वो ले ले बस मुझे शांती के साथ चाय पीने दे यार मन की शांती की सुख शांती बस मैं इसको दादा हो कुछ तो इज़त करना भाए दादा है तो तेरे पोते किदर गए जहन्नुम में गए अकेले गए की दादी के साथ गए इतना लंबा मम्मी क्यों बोला उनकी हाइट ज़ादा थी क्या आ नहीं ठीक से बोल हा की ना अरे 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 कोई मुझे बताएगा मेदू अरा में छेद क्यों करते हैं